नमस्कार, आप देख रहे हैं MPTak, आपके साथ मैं हूं अमित तिवारी। अहम मुद्दे को आप तक लाता हूं, खबर आपको बताता हूं और खबर आज के अहम मुद्दे की, उपचुनाव की तारीखों के ऐलान की, ऐलान के बाद कांग्रेस में दिखते जोश की, साथ ही साथ उस सभा की जिस सभा में कमलनाथ फुल फॉर्म में नजर आने लगे। जी हां, उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। आपको पता है मध्य प्रदेश की जनता तय कर देगी। तीन नवंबर को वोटिंग होगी, दस नवंबर को परिणाम आ जाएंगे और संग्राम में कौन जीतेगा ये भी दिख जाएगा। लेकिन ऐलान के बाद जिस तरीके की स्थिति नजर आई वो यहां पर बात करना जरूरी हो जाती है। कमलनाथ के फुल फॉर्म पर मंच पर आ जाने का इशारा क्या है? कमलनाथ रायसेन दरअसल पहुंचे, मंच पर पहुंचे और जिस फुल फॉर्म में वो नजर आए उस फुल फॉर्म में आने के बाद जोश इतना था कि उन्होंने यहां तक कहा कि कांग्रेस जो है, कांग्रेस की सत्ता में वापसी होगी और जनता जो है वो हिसाब किताब कर देगी। साथ ही साथ पुलिस के अधिकारियों को भी कमलनाथ ने चेतावनी दे दी कि वर्दी वाले ध्यान रखें कि सबका हिसाब किताब किया जाएगा, जिसने जो गलत किया है जनता की गवाही सबसे बड़ी गवाही होती है। चलिए, ये तो मन से कही गई प्रमुख बातें हो गई जो कमलनाथ ने वहां से कही। लेकिन ये जोश क्या कहता है, क्योंकि उपचुनाव के समीकरण को अगर हम देखें, कांग्रेस जो वर्तमान में अट्ठासी सीटों के साथ मौजूद है, कांग्रेस के लिए उस अट्ठाईस में से बीस सीटें जीतने का कांग्रेस को फायदा नजर आ रहा है कि अगर कांग्रेस बीस सीटें भी जीत जाती है तो बीस सीट जीत जीत जाने के बाद वो सत्ता में दखल करने की स्थिति में आ जाएगी दूसरे अन्य सहयोगियों की वजह से। लेकिन क्या ऐसा फर्क पड़ा कि तारीखों के ऐलान के बाद कांग्रेस और ज्यादा जोश में नजर आने लगी? रायसेन में जो कार्यकर्ता जुट गए और कमलनाथ जब मंच पर थे, कमलनाथ की शैली इन दिनों ज्यादा आक्रामक नजर आने लगी है। कांग्रेस को यह भरोसा आ क्यों रहा है, यहां समझने वाली बात है। कहीं क्या बीजेपी की रणनीति कमजोर हो गई है? कांग्रेस के इस उत्साह के मायने क्यों बढ़ गए हैं? क्योंकि कमलनाथ जिस अंदाज में दिखे रायसेन में मंच पर, उसमें तीन चार बातें गौर करने लायक थी। बॉडी लैंग्वेज से लेकर तमाम चीजें थी। कमलनाथ ने यहां तक कह दिया कि मेरी चक्की जब चलती है तो बारीक पीसती है, धीरे चलती है लेकिन बारीक पीसती है। कमलनाथ अंदर से क्या इतने आत्मविश्वासी हो गए हैं, उन्हें ऐसा क्या लगा कि वो सीधे तौर पर अब कह रहे हैं कि शिवराज की कलाकारी नहीं चलेगी। हालांकि बीजेपी जो है, बीजेपी भी जवाबी रणनीति के साथ आगे बढ़ रही है, लेकिन ऐलान जिस तरीके से हुआ और ऐलान के बाद कांग्रेस जोश से आई, क्योंकि कांग्रेस ने अपने ट्वीट में भी, कमलनाथ ने भी अपने ट्वीट में लिखा कि हमने चौबीस सीटों पर तो घोषित कर ही दिए प्रत्याशी, चार पे और जल्दी घोषित कर देंगे, सभी सीटें हम जीत रहे हैं। दावा तो देखिए हर कोई करता है, बीजेपी करेगी, कांग्रेस करेगी कि सब सीटें हम जीत रहे हैं, कोई नहीं कहता कि हम कोई सीट हार रहे हैं, लेकिन एक बॉडी लैंग्वेज होती है। वो रायसेन के मंच पर जो हुंकार है कमलनाथ की, उससे इशारे समझ में आए क्या कमलनाथ आत्मविश्वासी हो गए हैं, क्या फीडबैक उन तक पहुंच रहा है। लेकिन सोचने वाली बात यह भी है कि बीजेपी भी अब इसी जवाबी रणनीति के साथ कांग्रेस का सामना किस तरीके से करती है, क्योंकि बीजेपी भी अंदर खाने से अब तारीख के ऐलान के बाद घमासान की तरफ बढ़ने के लिए सोच चुकी है और रणनीति बीजेपी भी अब तेजी से आक्रामक करने वाली है। तो चुनावी जो घमासान होगा अब इस ऐलान के बाद और तेजी से बढ़ जाएगा, जो वाकई देखने लायक होगा। लेकिन आप जरूर देखते रहिए MPTak.